ओके हेलो चैटर्स माई नेम इस रोई तैन यूर वाचिंग रसल चैटर्स तो गईज आज की इस एपिसोड में बात करने वाले हैं WWE के RAW एंड स्मैक्डाउन लाइफ ब्रैंड के बारे में यह मैं कहूँ WWE के ब्रैंड स्प्लेट के खत्म होने के बारे में तो कुछ साल पहले 2016 में हमने देखा था कि WWE फिरस अपना वही पुराना सिस्टम लेकर आये थी जब उन्हें ने रौ एंड स्मैक्डाउन लाइफ दून ही ब्रैंड को अलग किया और उसके बाद हमने देखा कि किस तरह से हम पर अलग स्टोर लाइन देखने को मिली और स्मैक्डाउन लाइफ पर अलग मतलब दूनी ब्रैंड पूरी तरह से अलग हो गए थे लेकिन रिसेटली काफी सारी बात ऐसे चलने जिसकी वज़े से हो सकता है कि में बहुत जल्दी यह ब्रैंड स्प्लिट खत्म होता हुता ह लूँगा तो डवलोवली को घुमा फिरा कर वही चीज करनी पड़ें मतलब वही स्टूर लाइन गूम फिर के हमारे सामने आ जा रही है जैसे हम बात कर लें एज़े स्टाइल्स की वह चैंपरशिप के लिए कभी बिढ़ते हैं कभी सेमी जेन से कभी आपस में एक सब बि लगा रहा है रोबरेंट की बात करें तो मैं कह सकता हूं वहाँ पर हाल थोड़ा सा बेटर है वहाँ पर सूबस्टार ज्यादा है तो डवलोवली के पास काफी सारे औप्शन्स हैं लेकिन दिक्कत यह कुछ फ्यूट्स तो ऐसी जो डवलोवली के फैंस की ड्रीम मैचिस ह लेकिन दिक्कत यह कि एक सुपरस्टार होता है रोपर और दूसरा होता है स्मैक doğru life ब्रेंड पर तो हमें मैसिस देखने को नहीं मिलते हैं तो ऐसे में डवलोवली के पास सुपरस्टार होते हुए भी वूँनको सही तरह से यूज़ नहीं कर पारी तो ऐसे में हो सकता है कि Roman Reigns, Braun Strowman, Brock Lesnar लेकिन बात करें SmackDown Live की तो वहाँ पर बड़े सूपरस्टार के नाम पर Randy Oten शिंच के नाकम हो रहा है AJ Styles, जिंदर माहल जैसे सूपरस्टार हैं जो की रेटिंग्स इतनी लंबी नहीं ले जा पार है और उसका रीजन भी है यह आने वाले टैम में कर सकती कि और फिर से Raw and SmackDown Live को कमबाइन कर दे और हमें Brand Split का अंथ होता हुआ दिखाई दे Recently भी कुछ ऐसा हुआ है जिससे हमें यह हिंट मिलता है कि WWE के Brand Split बहुत जल्दी खत्म होने वाला है और वो है No More Exclusive Pay-Per-View में तो बास समझ में आती है क्योंकि वो बड़े Paper Views होते हैं तो ऐसे में WWE चाहती है कि वहाँ पर सभी Superstars को मौका मिले लेकिन अगर Brand Split है और ऐसे में आपने सभी Paper Views को Dual Branded भी कर दिया तो मेरे साब से अब Brand Split का कोई भी फायदा नहीं है Brand Split करने से WWE को यहाँ पर मैं कहूँ तो फायदा यह होता है कि अलग-अलग Brands होते हैं तो ऐसे में दोनों Brands पर अलग-अलग Story Line तो ऐसे में WWE के जो कमाई है वह थोड़ी सी बढ़ भी जाती है लेकिन अगर यहाँ पर हम कमाई के नाम पर देखे तो उल्टा WWE को घाटा है अब आप जरह सबसे पहले इस पोटो को ध्यान से देखिए यह SmackDown Live Brand की और यहाँ पर आप attendance देख सकते हैं अभी मुझे यह क्लियर नहीं है कि यह कप की है मतलब जब खत्म होगी थी SmackDown Live यह चल रही थी यही होता है brand split करने का की वह ताकि ज्यादा money generate कर पाएं लेकिन अगर ऐसे में यही चीज उन पर उल्टी पढ़ जाए तो आप साफ कह सकते है कि हमें बहुत जल्दी WWE के अंदर brand split का आंति देखने को मिल सकता है और मुझे लगता है कि यह चीज बहुत जल्दी आने वाली मतलब की शायद इसी साल या अगले साल या तो WWE को यह बड़ा चमतकार करें या फिर आंकरकार कर ही देखने को मिल सकता है कि अगर WWE का brand split वाला यह system खत्म हो जाए तो फिर आगे चलकर हम WWE के अंदर युनिवर्सल चैंपरशिप भी देखने को ना मिले ऐसा इसलिए क्योंकि अगर हम युनिवर्सल चैंपरशिप की तरफ नजर दोड़ा है तो उसका color क्या और इसमें अब जब इसका नाम लिया जाता तो लिया जाता डवली चैंपरशिप वैसे लिया जाना चाहिए डवल्ड वर्ल्ड हाइवेड चैंपरशिप तो आने वाले टाइम में काफ़ इंट्रस्टिंग चेंजिस भी हमें ब्रैंड स्प्लिट खत्म होने के बाद देखने को मिल सकते हैं और बात करें हम रौ एंट स्प्लिट खत्म होने के बाद हमें डवल डवली इससे गायव होती भी दिखाई देंगी तो गाइस बस आज की वीडियो यहीं तक थी उमीद करता हूँ आपको वीडिया अच्छी लगी होगी तो लाइक जरूर करना कमेंट करके बताना की आप क्या चाहते हैं की ब्रैंड श्पिलेट हमें देखने को मिले या फिर डवल वी को फिर से रोव एन्ट स्माइक तौर लाइ ब्रैंड को एक साथ कर देना चाहिए साथ यसाथ आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ उस बैर आकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मैरे चैनल पर इसी तरह से WWE के अपडेट्स, न्यूज, विमर्स और कुछ इंटरस्टिंग बाते जानने को मिलती रहें So see you guys in my next video